अरे रुकिए रुकिए भाई, ये rajma ki recipe देखते जाइए, क्योंकि राजमा खाना तो अक्सर सभी को पसंद होता है। बच्चे हों या बड़े हों, राजमा सभी को बहुत ही पसंद आता है। तो चलिए भाई, यहाँ पे हम राजमा को रात भर मैंने भिगो दिया था और राजमा अच्छे से फूल गया है। उसके बाद मैंने इसे दो से तीन बार बढ़िया से धो लिया है। फ्रेंड्स, यहाँ पे दो से तीन बार इसे भिगोने के बाद ज़रूर धो लीजिए, क्योंकि रात भर जब हम इसे भिगोते हैं ना तो हल्की सी इसमें स्मेल वगैरह आने लगती है, तो इसलिए बढ़िया से धो लीजिएगा। तो चलिए, मैंने यहाँ पे इसे दो से तीन बार बढ़िया से धो लिया है और साफ़ पानी ही मैंने इसमें ऐड किया था। तो चलिए, एक ले लेंगे प्रेशर कुकर, फटाफट से सारे राजमा डालते हैं। थोड़ा पानी मुझे कम लग रहा था तो मैंने थोड़ा सा पानी इसमें और ऐड किया है। तो चलिए भाई, फटाफट से देख लेते हैं अभी हमें इस स्टेज पे इसमें यहाँ पे क्या-क्या ऐड करना है। तो चलिए, यहाँ पे हम डालेंगे एक तेज पत्ता, साथ में डाल देंगे एक मोटी इलायची और यहाँ पे मैं डालूँगी दालचीनी के छोटे-छोटे से टुकड़े। तो फ्रेंड्स, मेरे यहाँ छोटे-छोटे से टुकड़े थे ना, तो मैंने वही ले लिए हैं। आपके पास बड़ा टुकड़ा हो तो वो भी ऐड कर दीजिएगा। फ्रेंड्स, यहाँ पे अब हम नमक डालेंगे, तो नमक अभी हम थोड़ा ही डालेंगे, क्योंकि जब हम सब्जी बनाएंगे ना तो मसाला भूनते समय भी हमें नमक डालना होगा। चलिए भाई, अब देरी किस बात की, लगाते हैं ढक्कन, फटाफट से चढ़ाते हैं इसे गैस पे। तो गैस मैंने ऑन कर दी है और मीडियम टू लो फ्लेम पे हमें इसको बढ़िया से सीटी लगवा लेनी है। तो फ्रेंड्स, एक सीटी हाई फ्लेम पे, तीन से चार सीटी लो फ्लेम पे लगा ली थी। तो जब ये अच्छे से प्रेशर रिलीज़ हो गया है तभी हमें इसे खोलना है। तो चलिए भाई, फटाफट से प्रेशर इसका रिलीज़ हो गया है और मैं आपको इसे खोल करके दिखा रही हूँ। तो बहुत गर्म है फ्रेंड्स। तो चलिए मैं आपको ये भी चेक करा दूँगी कि ये बढ़िया से सॉफ्ट हो गए हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से मुलायम हो जाने चाहिए। फ्रेंड्स, अगर खड़े रहेंगे ना तो भी राजमा अच्छा नहीं लगता। ज़्यादा अगर आप इन्हें बॉयल कर देंगे ओवर कुक तो भी राजमा खाने में नहीं अच्छा बनता। बस इस तरीके से परफेक्ट जो है तरीके से हमें उबालना है। चलिए भाई, अब यहाँ पे मैंने तीन प्याज ले ली हैं, आठ से दस लहसुन की कलियाँ, तीन हरी मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा और यहाँ पे मैंने दो टमाटर लिए हैं। तो चलिए सभी चीज़ों का बना लेते हैं पेस्ट, अलग-अलग पेस्ट बना करके तैयार कर लेते हैं। तो चलिए भाई, हरी मिर्च, अदरक, लहसुन, प्याज का ये हमने दरदरा पेस्ट बना करके तैयार किया है और यहाँ पे मैंने दूसरे बैच में टमाटर की बढ़िया सी प्यूरी तैयार की है। तो मैं आपको इसका टेक्सचर भी चेक करा देती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इसे दरदरा ही रखा है, इससे टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। तो चलिए यहाँ पे मैंने चढ़ा दिया है कढ़ाई। कढ़ाई में मैंने डाला है सरसों का तेल। फ्रेंड्स, सरसों के तेल में बनाइएगा, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। चलिए सबसे पहले जीरा ऐड करेंगे, थोड़ी सी काली मिर्च ऐड करेंगे, फ्लेवर काफ़ी अच्छा आता है।
और अब यहाँ पे हम इसमें डाल देंगे हींग। फ्रेंड्स, राजमा हो या फिर छोले, हल्का सा गैस वगैरह की शिकायत इनमें हो जाती है तो हींग ज़रूर डालिएगा। तो चलिए अब यहाँ पे हमने जो अपना दरदरा मसाला पीस करके रखा था ना, वो हम इसमें ऐड करेंगे। तो थोड़ा सा मैंने बचा लिया है क्योंकि तेल काफ़ी गर्म था, तो मैंने वो भी अब ऐड कर दिया है। तो चलिए अब मसाले को हम एक दो सेकंड के लिए चलाते हुए भून लेंगे इस तरीके से। तो लीजिए भाई, हमने इसको एक दो सेकंड के लिए बढ़िया से भून लिया है और अब तेल जो है ना, उसका जो प्रभाव है वो भी कम हो गया है। तो चलिए बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है और इसमें से जो भी पानी था ना, वो भी हमने चलाते हुए सुखा लिया। चलिए अब यहाँ पे हल्दी पाउडर ऐड कर देते हैं। साथ में हम डालेंगे एक से डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर। फ्रेंड्स, धनिया पाउडर से टेस्ट भी अच्छा आता है, ग्रेवी भी काफ़ी गाढ़ी हो जाती है। चलिए एक चम्मच भर के रेड चिली पाउडर डाल देते हैं। साथ में मैंने यहाँ पे डाल दिया है किचन किंग मसाला। इससे बहुत ही अच्छा राजमा में टेस्ट आता है। छोला मसाला हो तो वो भी आप इस स्टेज पे ऐड कर सकती हैं। चलिए अब यहाँ पे हमने नमक डाला है। नमक आप कम ही डालिए क्योंकि बॉईल करते समय भी हमने नमक ऐड किया था। चलिए अब टमाटर का जो पेस्ट बना करके रखा था वो भी हम ऐड करेंगे और फटाफट से हम मिक्स कर लेंगे। तो फ्लेम अभी मैंने लो टू मीडियम ही रखा हुआ है। फटाफट से हम पहले इसे मिक्स कर लेते हैं, इसके बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। तो चलिए हमने इसे मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। तो बस उसी कटोरी में घुमाते हुए मैंने पानी ऐड कर दिया है। फ्रेंड्स, पानी हमें इस इसलिए ऐड करना होता है क्योंकि जो मसाले हैं ना, ये पानी में अच्छे से फूलते हैं और जब पकते हैं ना मसाले तो मसाले तले में लगते नहीं हैं। पानी डालने के कारण मसाले अच्छे से फूलते हैं और बढ़िया से पकते हैं। तो चलिए कवर कर देते हैं। कवर करके हम इसे पकने देते हैं। तो फ्रेंड्स, इसे पकते हुए एक से दो मिनट ही हुए हैं और बीच में हमें इसे चलाना बहुत ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स, क्योंकि हमें मसाले को ना काफ़ी टाइम दे के भूनना यानी आराम से भूनना है, तभी हमारी सब्ज़ी बढ़िया बन करके तैयार होगी। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है फ्रेंड्स, खुशबू तो मैं ही सिर्फ ले पा रही हूँ, लेकिन जब आप इसे बनाएंगे ना तब आपको खुद महसूस होगा। तो चलिए दोबारा से कवर करते हैं मसाले को एक दो मिनट के लिए और अच्छे से भुनने देते हैं। तो चलिए भाई, टोटल हमने यहाँ पे तीन से चार मिनट में ये मसाला भून करके तैयार किया है और मसाले ने आप देख सकते हैं तेल किनारे से छोड़ दिया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, तेल अलग हो गया है, मसाला अलग हो गया है, मसाला क्वांटिटी में भी आधा हो गया है, यानी पानी जितना भी था ना ये बिल्कुल सूख गया है और मसाला तेल अलग-अलग हो गए हैं। तो चलिए इस स्टेज पे हम डाल देते हैं अपने बॉयल्ड राजमा। तो फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे जो तेज पत्ता, मोटी इलायची और सिनेमन स्टिक यानी दालचीनी का टुकड़ा डाला था ना, वही समेत ही हमें यहाँ पे राजमा को ऐड करना है। फ्रेंड्स, वो हमने पहले इसलिए डाला था ताकि ये अच्छे से उबले और राजमा के अंदर तक इन खड़े मसालों का फ्लेवर बढ़िया से समा जाए। वैसे हम तेल में डालते हैं ना तो उतना बढ़िया टेस्ट नहीं आता है जितना ये जब राजमा उबले ना तो वो खड़े मसाले भी उबले, काफ़ी अच्छे से रा, राजमा ने उनका फ्लेवर एब्जॉर्ब किया है। तो चलिए अच्छे से मिक्स कर दिया है, अब हम इसे पकने देते हैं। तो ज़्यादा हमें पकाना नहीं है क्योंकि पहले से ही हमारा जो राजमा और ग्रेवी है ना पहले से ही पकी हुई थी, लेकिन थोड़ा बहुत हम इसे पका लेते हैं ताकि ग्रेवी में जो है मसाला है ना जो वो एब्जॉर्ब हो, राजमा भी मसाला बढ़िया से एब्जॉर्ब कर सकें। तो चलिए इसमें हल्का सा बॉयल आ गया है। अब हम इसमें डालेंगे कस्तूरी मेथी। कस्तूरी मेथी डालने से फ्रेंड्स जो फ्लेवर है ना राजमा का वो काफ़ी अच्छा हो जाता है। राजमा में, छोला में, पनीर में आप कस्तूरी मेथी डाल करके देखिए, बिल्कुल आपको रेस्टोरेंट स्टाइल फ्लेवर आ जाएगा। ये मेरी गारंटी है। तो बस कुछ नहीं करना है, सिंपल सी राजमा में आप इस तरीके से थोड़े थोड़े जो है मैं जैसे बताती हूँ ना वैसे आप डाल करके देखिए, फिर जब आप इसे खाएंगे ना तो आपको मज़ा आ जाएगा। तो चलिए भाई लास्ट में हमने इसे एक दो मिनट के लिए और पकाया है, तो लास्ट में गरम मसाला ऐड करेंगे और अब मैं डालूँगी हरा धनिया। तो फ्रेंड्स हरे धनिए के बिना तो सारी सब्जियां अधूरी सी ही रहती हैं। और फ्लेम को कर दिया है मैंने बंद और ये सुपर टेस्टी गाढ़े राजमा हमारे बन करके बिल्कुल तैयार हैं। है ना फ्रेंड्स, कितने बढ़िया दिखाई दे रहे हैं। तो चलिए भाई फटाफट से करते हैं इन्हें सर्व। तो फ्रेंड्स राजमा तो बनकर तैयार हैं, तो चावल कैसे पीछे रह सकता है, क्योंकि भाई राजमा तो हमेशा चावल के साथ ही में अच्छा लगता है। बहुत ही टेस्टी फ्रेंड्स ये लगता है, चावल के साथ खाइए, रोटी के साथ खाइए, पराठे के साथ खाइए, जिसके साथ भी आपको राजमा खाना पसंद हो उसके साथ आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। लेकिन भाई मैंने तो इसे चावल के साथ ही एंजॉय किया, क्योंकि राजमा चावल मेरे ऑल टाइम हमेशा फेवरेट रहते हैं और मुझे बहुत ही पसंद आते हैं। तो चलिए भाई ये सुपर टेस्टी हमारे राजमा बन करके बिल्कुल तैयार हैं। तो I hope friends आज का वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा और मेरे राजमा बनाने का तरीका आपको कैसा लगा मुझे कमेंट्स करके बताना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि फ्रेंड्स हमने इसे बनाया है बिल्कुल सिंपल तरीके से, घर के बेसिक सामान से, जो कि सभी के पास अवेलेबल होता है। तो बस उसी अंदाज में बनाइए और बनाने का तरीका बस थोड़ा सा चेंज कीजिए, बहुत ही टेस्टी आप भी राजमा बना करके तैयार करेंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए भाई गर्मा गर्म राजमा चावल हों तो फिर कंट्रोल कैसे होगा। तो भाई मैं तो चली इसे खाने, तो देरी किस बात की, आप भी फटाफट से इसे बनाइए, खाइए, एंजॉय करिए। और आपको ये रेसिपी कैसी लग रही है मुझे कमेंट्स करना प्लीज़ बिल्कुल भी मत बताइएगा, क्योंकि मैं आपके कमेंट्स का करती हूँ वेट। वाओ, बहुत टेस्टी बने हैं फ्रेंड्स, बहुत टेस्टी। तो भाई मैं तो चली इसे खाने, क्योंकि मुझसे तो नहीं हो रहा है कंट्रोल। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।